Principles of Animal Ecology और लेक्चर 109। इसमें हम पाकिस्तान ज्योग्राफी यानी कि पाकिस्तान के डिफरेंट हैबिटेट्स जो है उसको डिस्कस कर रहे थे और उसमें जो है वो एक खूबसूरत सा एनिमल आ गया उरियाल। अब उसको ज़रा हम थोड़ा सा इन डिटेल जो है वो देख लेते हैं। पाकिस्तान में बेसिकली ये ट्रू जो है वो गोट्स हैं, वाइल्ड गोट्स हैं और पाकिस्तान में जो है वो तीन इसकी सब स्पीशीज़ जो है वो पाई जाती हैं। एक जो है वो लद्दाख उरियाल, ये तकरीबन जो है वो थ्री थाउजेंड मीटर की एलिवेशन से अबव जो है वो पाई जाती है। लद्दाख से डेफिनेटली जो है वो नाम इंडिकेट कर रहा है कि ये जो है बर्फ़ानी पहाड़ी इलाके में पाए जाने वाली उरियाल है। और इसके अलावा जो पंजाब उरियाल है और फिर जो है वो सिंध उरियाल है, इसकी ख़ास पहचान जो है वो इसके मुड़े हुए सींग हैं और वो सींग भी जो ट्रायंगुलर से और जो है वो आखिर में आके कोनिकल से मीन्स नोकीले से होते हुए बिल्कुल गोल हो जाते हैं। अब ये जो उड़ियाल है पाई कहाँ जाती है? ये जो है वो वेस्टर्न सेंट्रल एशिया से लेकर जो है वो नॉर्थ ईस्ट ऑफ ईरान और वेस्ट ऑफ काज़ख काज़ाख़िस्तान से बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान का इलाका है और लद्दाख के रीजन में पाई जाती है। ये जो स्टीपी ग्रासी जो प्लेन्स होते हैं वहाँ पर बिलो द ट्री लाइंस पाई जाएगी। It may also occur in the agriculture field and occasionally in partly wooded mountainous area. कहीं पर जहाँ पर जो है वो थोड़ा सा जंगल वाला एरिया है वहाँ पे माउंटेनस एरियाज़ में भी जो है वो पाई जाएगी। वाइल्ड गोट है। लाइफस्टाइल इसका कैसे है? प्राइमरीली डायूरिनल है, मींस के जो शाम और या सुबह के वक्त जो है वो फॉरेजिंग करती है, forages for most of the day. बाकी जो है वो आ, सारा दिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है वो आ, जो है वो खाती पीती रहती है जहाँ जहाँ उसको घास मिले। Do not maintain a territory. जैसे मुख्तलिफ एनिमल्स जो हैं वो अपने सेंट ग्लैंड्स के थ्रू जो है वो किसी जगह पे किसी रब करके जो है वो एक सेंट सा छोड़ देते हैं और वो उसकी टेरिटरी जो है वो गिनी जाती। ये उरियाल जो है अपनी कोई टेरिटरी जो है वो डिफ़ाइन नहीं करती है। ये जो शीप्स हैं ये ग्रिगेशियस हैं, थोड़ी जो है वो आ, बड़ी बहादुर से और बड़ी स्ट्रॉन्ग से होती हैं और हर्ड्स की फॉर्म में रहती हैं। हर्ड इज़ यूजुअली फीमेल्स उसमें होंगी, लैम्प्स होंगे और जुवेनाइल होंगे। मीन्स जो फीमेल्स और उनके साथ जो छोटे यंग वंस होते हैं वो उनके साथ होते हैं। ओल्ड रैम्प्स जो हैं वो जो बड़े पहाड़ी शीप्स होते हैं, जो मेल मेंबर्स हैं उनके वो सेपरेट ग्रुप में रहते हैं और वो उनकी स्ट्रॉन्गनेस का जो है वो एक तरीका है कि जो है वो मेल्स के साथ जो है वो ज़्यादा मेल्स अलहदा अलहदा, लेकिन जो फीमेल्स हैं वो ग्रुप की फॉर्म में होंगी। और जो हर्ड्स हैं वो एक सोशल स्ट्रक्चर सा मेंटेन करते हैं जिसमें जो है वो जो बॉडी साइज़ एनिमल का वो मैटर करता है, जो उसमें सबसे बड़े साइज़ का होगा वो उसको जो है ग्रुप को डोमिनेट करता है। जो रैम्स होते हैं, जो मेल मेंबर्स होते हैं हर्ड्स के अंदर, वो जो है अपने जो हॉर्न्स के साइजेस हैं उसके ऊपर डोमिनेंस होती है कि जिसके ज़्यादा बड़े हॉर्न्स होंगे और जो है वो हायर होगा तो वही जो है इंडिविजुअल सबसे ज़्यादा वहाँ पे डोमिनेंट होगा। ये यहाँ पे हम इसको देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत सारे ट्रायंगुलर से और ये स्पाइरल सी शेप के। और जो पंजाब उरियाल है उसकी एक स्पेसिफिक पहचान है कि उसकी ये जो हॉर्न्स की जो बेस होती है ये बहुत जो है वो मैसिव होती है। यहाँ पे थोड़े से जो है वो बाल होंगे, लेकिन ये सफ़ेद जो है वो बाल होते हैं। बहुत छोटी जो है वो दुम, अमूमन जो है ये ग्रेइश और रेडिश जो कलर के ऊपर बहुत नरम सी फर जो है वो पाई जाती है। डोमिनेंट जो मेल्स होते हैं वो एक स्टेबलाइजिंग फोर्स होते हैं फॉर शीप सोसाइटी, क्योंकि ये जो छोटे जो शीप्स होते हैं जो कि फीमेल्स के गिर्द जो है वो इर्द गिर्द भागते रहते हैं, उनको जो है वो कंट्रोल भी करते हैं। उरियाल जो है इसको हम मॉडर्न जो डोमेस्टिक शीप्स हैं उनकी जो है वो एंसेस्टर कंसिडर किया जाता है और ये ओल्डेस्ट हैं इस लाइन के अंदर। ये सबसे पहले जो है वो ये जो उरियाल है वो, और उसके बाद जो है ये जो डोमेस्टिकेटेड शीप्स हैं ये जो है वो उस लाइन के अंदर आती हैं। इसमें जो लैम्प्स वगैरह हैं, जो यंग वंस होते हैं, वो एक दूसरे को सेंट जो है एक स्पेसिफिक एक स्मेल है और जो है वो एक ऑल्फैक्टरी कम्युनिकेशन होती है, उसकी बिना पर जो है एक दूसरे को रिकग्नाइज़ करते हैं। और ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो हर्ड ने इकट्ठा भी रहना है और उसने जो है वो एक जगह पे मूव भी करना है, लिहाजा वो एक दूसरे की रिकग्निशन और एक सोसाइटी मेंटेन करने के लिए जो है वो कम्युनिकेट करते हैं। अब ये जो शीप है इसमें इंपॉर्टेंट बात ये कि सेल्फ जो है वो मेडिकेट कर लेती है, मींस के अब जब ये शीप बीमार होती है तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे जो है वो पौधे होंगे जिन्हें ये खाकर ख़ुद ब खुद जो है वो ठीक हो जाएगी, गोया इसे जो है वो कोई डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है और ये एक इकनॉमिकल फ़ैसला है इसका। बोथ जो शीप्स हैं मेल और फीमेल जो है वो बड़ी ग्रेगेशियस सी होंगी और जो है बड़ी इंडिपेंडेंट लाइफ गुजारने के जो है वो आदी होती हैं। चाइनीज़ में एक ज़ोडिएक साइन है जिसमें जो सिर्फ इसका जो अपर पोर्शन है, हेड जो पोर्शन है जिसमें इसके सींग बने हुए हैं, उसको जो है एज अ ज़ोडिएक साइन जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। और ये तमाम जो है वो जो बारह जो एनिमल्स हैं जो ज़ोडिएक साइन में, उसमें सबसे खूबसूरत साइन जो है वो समझा जाता है, क्योंकि इस साइन को जो है वो रिप्रेजेंट करता है ये साइन कि ये सिंसियर जो है वो जो है वो है ज़ोडिएक साइन है, या जो है वो स्टार वाले जो हैं ये सिंसियर हैं, ये बड़े राइटियस है, बहुत सच बोलने वाले हैं, बड़े इनके अंदर जेंटलमैननेस है और बड़े कंपैशनेट सारे हैं। तो इस तरह एक जो शीप है ये वो उसकी जो इमोशन है वो भी उसको डिस्क्राइब करती है। लेकिन जो शीप इटसेल्फ है समटाइम अपने इमोशंस जो है अपनी ईयर्स की मूवमेंट से जो है वो डिस्कस कर जो है वो उसको रिप्रेजेंट करती है। ईयर्स की मूवमेंट आ गई है पीछे तो वो उसके गुस्से का इजहार या जो है वो उसकी मेटिंग कॉल का इजहार या जो है वो उस वक़्त ख़तरे का कोई इजहार, तमाम की तमाम चीज़ें जो है वो ईयर की पोजीशनिंग जो है उससे जो है वो डिटरमिन होती हैं।
तो बहुत खूबसूरत जो है एक वाइल्ड शीप जो कि पाकिस्तान में जिसकी तीन सब स्पीशीज़ पाई जाती हैं और तीनों बहुत खूबसूरत हैं और इसकी जो है वो कंजर्वेशन के लिए बहुत सारा काम भी हो रहा है। एक वक्त में इसका नंबर बहुत कम हो गया था, लेकिन कुछ रिसेंट ईयर्स के अंदर जो है वो कीरथर नेशनल पार्क में जो है वो इसका नंबर दोबारा जो है वो सौ से ज़्यादा हज़ारों के करीब जो है वो पहुंच गया है। अब इनको वहाँ पर जो है वो उछलते कूदते देखा जा सकता है। इसकी ऐसी जो है वो उरियाल की बड़ी खूबसूरत सी कीरथर नेशनल पार्क की में जो वीडियोज़ हैं ये यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल भी हैं।